मंदिर बना नहीं कि आ गए भिखारी भीख मांगने। Vivek agnihotri को ट्रोल करने निकले कामरा, खुद हो गए ट्रोल। यूजर बोले किसी खान ने नहीं बांटे हैं पैसे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Bollywood Dome पर। Vivek agnihotri की फिल्म thekashmirfiles जब से रिलीज हुई है तभी से बॉलीवुड गैंग उन्हें निशाना बना रहा है। इसी क्रम में वामपंथी मानसिकता वाले कथित stand up comedian Kunal Kamra ने vivek agnihotri को ट्विटर पर ट्रोल करने की कोशिश की है। हालांकि कामरा को यह भारी पड़ गया है और लोगों ने उन्हें सही तरीके से समझा दिया है। कामरा ने thekashmirfiles की कमाई को लेकर निर्देशक vivek agnihotri को ट्रोल करने की कोशिश की। कॉमेडियन ने एक वीडियो पोस्ट करते हुए लिखा, देश के लिए जान देने के लिए तैयार है, लेकिन देश के लोगों को पैसा देने के लिए नहीं। कामरा के ट्वीट का जवाब देते हुए मिस भसीन नाम के एक यूजर ने कहा, 300 करोड़ रुपए कमाने के बाद किसी खान ने पैसे नहीं दिए हैं, वहां क्यों दे, कृपया तर्क के साथ में समझाइए। इसी क्रम में एक अन्य यूजर ने पोस्टर शेयर करते हुए kunal kamra को भिखारी करार दिया है। खालिद बेग नाम के एक यूजर ने भी vivek agnihotri का समर्थन करते हुए कहा, vivek agnihotri कृपया इस भिखारी कामरा को कोई पैसा मत देना और ना ही इसके इकोसिस्टम के Hindu hater crowd funding fraud Rana Ayyub को। इसी तरह से संजीव सालियान नाम के एक यूजर ने गंगूबाई के बहाने kunal kamra पर सवाल दागे हैं। यूजर ने पूछा, क्या संजय लीला भंसाली ने वेश्याओं के जीवन की बेहतरी के लिए गंगूबाई का मुनाफा दिया था? क्या चकदे से कमाए गए पैसों का इस्तेमाल महिला हॉकी टीम की हालत में सुधार के लिए किया गया? मंदिर बना नहीं कि आ गए कटोरा लेके भीख मांगने। वही अरिजीत ठाकुर नाम के एक यूजर ने कहा, सफलता को देखकर जलन हो रही है, इस वामपंथी का अपना दुष्प्रचार है, देश के लोग इसे अच्छे से समझते हैं, वे आपको हमेशा बौद्धिकतावाद, अभिजात्यवाद, उदारवाद की आदि की जाल में फांसते हैं। लेकिन अब इन्हें डर है कि vivek agnihotri कम्युनिज्म की बेड़ियों को तोड़ने के लिए और भी फिल्में बनाएंगे। गौरतलब है कि 1990 के दशक में घाटी में कश्मीरी पंडितों के नरसंहार और उनके पलायन पर बनी film thekashmirfiles film box office पर 200 करोड़ रुपए की कमाई का जादुई आंकड़ा पार कर चुकी है। तो दोस्तों, आपकी जो भी हो रहा है कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला हुआ है और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और इसी तरह की खबरों के लिए बने रहिए हमारे चैनल के साथ।